How to delete PhonePe account permanently. So इस मेथड एंड प्रोसेस को Phonpe में किस तरीके से अप्लाई करना है और अपना Phonpe का अकाउंट किस तरीके से डिलीट करना है। तो यहाँ पर ये जो टॉपिक है एक तरीके से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, लेकिन एक बात मैं आपको यहाँ पे क्लियर करना चाहता हूँ, अगर आप सच में अपना Phonpe का अकाउंट डिलीट करना चाहते हैं तो ही आपको इस मेथड को अप्लाई करना है। बिकॉज़ एक बार अगर आपका Phonpe का अकाउंट डिलीट हो गया देन उसके बाद आप फिर से अपने उस अकाउंट को रिकवर नहीं कर पाएंगे। So keep this thing in your mind before applying this thing. तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको अपने Phonpe अकाउंट को डिलीट करने के लिए यहाँ पर अपने Phonpe अकाउंट में आपको लॉगिन हो जाना है। ये जो मेथड है मैं आपको बता रहा हूँ ये 2020, 2021 और आगे भी आपको वर्क एंड यूज़ में आएगा। तो सबसे पहले आपको अपना Phonpe अकाउंट लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद यहाँ पर आपको ये वाला जो आइकन है क्वेश्चन मार्क वाला, इस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको कई सारे ऐसे प्रॉब्लम के सॉल्यूशन आपको दिखेंगे जो जिसके रिलेटेड आप प्रॉब्लम यहाँ पे फेस करें Phonpe अकाउंट में। तो यहाँ पर आपका जो भी क्वेश्चंस है, जो भी आपको डाउट्स है, वो आप यहाँ पर आके इजीली सॉल्व कर सकते हैं, बिकॉज इसमें आपको सारे के सारे ऐसे टॉपिक्स देखने को मिल जाते हैं। बट अपना जो मेन प्रोसेस है, जो जिसके लिए हम यहाँ पे टॉपिक कवर कर रहे हैं, वो है अपने Phonpe के अकाउंट को डिलीट करने का प्रोसेस। तो इसके लिए आपको यहाँ पर जाना है अदर्स टॉपिक में my account and KYC वाले ऑप्शन में। अब उसके बाद यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन दिखेंगे, जिसमें से फर्स्ट नंबर आता है माई प्रोफाइल। माई प्रोफाइल में आप अपने Phonpe अकाउंट के रिलेटेड जो भी आपका पर्सनल इन्फॉर्मेशन है उसे आप यहाँ पर चेंजेस कर सकते हैं, उन्हें अप्लाई कर सकते हैं। सेकंड ऑप्शन मिलता है माई Phonpe अकाउंट डिटेल, और यहाँ पे थर्ड नंबर पे ऑप्शन मिलता है के वाई सी। के वाई सी में अगर आप अपने Phonpe पर अपना के वाई सी कंप्लीट करना चाहते हैं, एडवांस लेवल के ट्रांजेक्शन कंप्लीट करने के लिए, तो आप के वाई सी के ऑप्शन पर क्लिक करके इसके रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आप रीड कर सकते हैं। सेकेंड ऑप्शन मिलता है माई Phonpe अकाउंट डिटेल्स, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन अगेंस्ट दिखेंगे। तो यहाँ पे थर्ड नंबर पे मिलता है ब्लॉकिंग, अनब्लॉकिंग माय अकाउंट। तो यहाँ से आप अपने Phonpe अकाउंट को ब्लॉक कर सकते हैं या तो अनब्लॉक कर सकते हैं टेम्परेरी बेसिस के लिए। और यहाँ पर changing the details, deleting the details in your PhonePe account, तो यहाँ पर आपको जो भी आपको चेंजेस करना है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और जो हमारा मेन है वो है ये सेकेंड नंबर वाला option, deleting my PhonePe account. तो डायरेक्टली इस पर आपको क्लिक, क्लिक करना है। अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो आपको ध्यान में रखना है, तो यहाँ पर आपको ऐसे कई सारे ऑप्शंस देखने मिलेंगे जो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको कोई भी एक ऑप्शन चूज़ करना है, यानी कि आपको यहाँ पे रीज़न चूज़ करना है कि आप क्यों अपने Phonpe अकाउंट को डिलीट करना चाहते हैं।
तो यहाँ पर इस पेज पर आपको अपने Phonpe अकाउंट को डिलीट करने के कुछ स्पेसिफिक पॉइंट्स दिए गए हैं। उन पॉइंट्स को आपको अप्लाई करना है अपने Phonpe अकाउंट को डिलीट करने से पहले। अब वो पॉइंट्स क्या-क्या है वो भी मैं यहाँ पे रीड कर लेता हूँ। तो फर्स्ट तो है कि received all the pending refunds, तो ये आपके इंपॉर्टेंट है, ये बात का आपको ध्यान रखना है। Second, received support and close issues related cancelled order and booking, यानी कि जो भी आपके कैंसिल जो भी ऑर्डर्स है उसके रिलेटेड आपको प्रॉपर सपोर्ट मिल रहा है कि नहीं, वो भी आपको एक बार चेक करना है। उसके बाद यहाँ पर used all reward coupons you have receive, यानी कि जो भी आपके रिवॉर्ड्स पॉइंट्स आपको जमा हुए उन्हें आपको पूरी तरीके से यूज़ करना है कूपन्स। और उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है unused reward will expire when you deactivate account. आप समझ ही गए होंगे, यानी कि जो भी अगर आप यूज़ नहीं करते तो जितने भी सारे रिवॉर्ड पॉइंट है वो आपका एक्सपायर्ड हो जाएगा अगर आप अपने Phonpe के अकाउंट को डिलीट कर देते हैं तो। देन इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आता है used your wallet balance for payment withdrawn on the wallet if application. तो यानी कि यहाँ पर आपके वॉलेट बैलेंस में अगर कुछ भी बैलेंस है तो उसे आपको यूज़ कर लेना है या तो अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर लेना है। अब यहाँ पर एक और चीज़ है जो आपको नोट ध्यान में रखना है कि अगर आपने अपना मिनी के वाई सी Phonpe में कंप्लीट किया है तो आप अपने वॉलेट का, अगर आप अपने वॉलेट के बैलेंस को ट्रांसफ़र करना चाहते हो तो इसके लिए आपको अपना वॉलेट का जो अकाउंट है Phonpe का उसे आपको डिलीट करना है, आई मीन उसे डीएक्टिवेट कर देना है। उसके बाद आपका वॉलेट का बैलेंस जो भी है Phonpe का वो आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएगा, आपने बैंक अकाउंट डिटेल को अगर ऐड करके रखा होगा तो। अब उसके बाद unlinked all your bank accounts, यानी कि जो भी Phonpe अकाउंट में अपने बैंक अकाउंट लिंक्ड किया है उसे आपको पूरी तरीके से अनलिंक्ड कर देना है। और delete all your save card details, जो भी आपने कार्ड डिटेल Phonpe में सेव रखा है उसे भी आपको डिलीट कर देना है। और उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है sold any gold you have purchased on PhonePe. तो यानी कि जो भी आपने गोल्ड Phonpe के थ्रू कोई भी गोल्ड परचेस किया है तो उसे भी आपको सोल्ड कर देना है। और ये सारा का सारा पॉइंट इंपॉर्टेंट है, इसे स्किप मत करना, अदरवाइज आपको आगे रिग्रेट हो सकता है कि आपने इस पॉइंट को अप्लाई नहीं किया। तो उसके बाद ये सारे पॉइंट अप्लाई करने के बाद डायरेक्टली आपको डीएक्टिवेट Phonpe अकाउंट पे क्लिक करना है। और जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद इंस्टेंटली आपका Phonpe का अकाउंट डिलीट हो जाएगा। तो गाइस ओवरऑल यही है एक सिंपल सा प्रोसेस अपने Phonpe अकाउंट को डिलीट करने का। ये सिर्फ मैंने आपको ओवरऑल बताया। अगर आपको फिर भी कुछ डाउट्स है, कुछ भी क्वेश्चन है जो आपको यहाँ पे पॉइंट पे समझ में नहीं आया तो please let me know in comment. और मुझे फिर अगर ज़्यादा कमेंट आएंगे तो मैं समझ पाऊँगा कि इसके ऊपर मुझे एक प्रैक्टिकल वीडियो कवर करना है, जिसमें मैं आपको स्टेप बाय स्टेप डिटेल में बताऊँगा किस तरीके से आपको Phonpe अकाउंट डिटेल में डिलीट करना है। So I hope you like it.